ये वीडियो जो आपने देखी ये मेरी करंट फिजिक है और पिछले दो ढाई महीने से मैंने किसी भी तरह की कोई डाइट नहीं की है, सिर्फ घर का खाना खाया है और एक्सेस में खाया है और जो भी मीठा या जंक कुछ भी मेरे हाथ आता था मैंने खाया है। लेकिन सिर्फ एक चीज़ जो मैंने इस टाइम में की है उसके कारण थोड़ी बहुत भी ये शेप जो बरकरार रही है वो क्या है उसके बारे में बात करेंगे। एक्सट्रीम स्ट्रेस के टाइम पे एक टाइम ऐसा आता है जब आप बहुत हार्ड टाइम से गुजर रहे होते हो लाइफ में, चाहे कोई जॉब लॉस हो गई हो या किसी लव्ड वन की डेथ हो गई हो या फाइनेंशियल लॉस हुआ हो या जॉब चली गई हो या और भी बहुत कुछ ब्रेकअप हुआ हो। ऐसे टाइम्स में एक चीज़ वो आपको क्या करनी है जो मैंने की है, that I will tell you.
Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. All the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up. I'm all the way up. All the way up. All the
ये video purely personal experience base पे होने वाली है। एक चीज़ जो मैं करता रहा और जिससे मुझे हेल्प मिली और आपको भी हो सकता है अगर आप बहुत स्ट्रेस के फेज से गुजर रहे हो, हार्ड टाइम से गुजर रहे हो, आपको हेल्प करेगी। एक थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ। एक टाइम हर GYM जाने वाले की लाइफ में जो बहुत एंथुजियास्ट है, ऐसा आता है कि उसके लिए GYM जाना, डाइट करना, पर्सनल रिकॉर्ड हिट करना, कितना स्क्वाट कर रहा है, कितना बेंच कर रहा है, ये मैटर नहीं करता, बिकॉज वो लाइफ के अपने ही बहुत ज़्यादा स्ट्रेसेस में फंस चुका होता है। ठीक है, इस टाइम पे वो गलती ये करता है कि हर चीज़ को छोड़ देता है। डाइट करनी छोड़ दी, उसके साथ एक्सरसाइज भी छोड़ देता है। ये दूसरी गलती आपको नहीं करनी है, एक्सरसाइज करनी नहीं छोड़नी है। This is what we gonna talk about. तो ऐसे फेज में मैंने एक चीज़ बिल्कुल नहीं छोड़ी जो कि थी एक्सरसाइज। ये एक्सरसाइज करनी भी मेरे लिए आसान नहीं थी। ऐसा टाइम होता था कि मैं बेड से उठने का दिल नहीं करता था कि मैं बेड में पड़ा रहूं, और अगर GYM जाने के लिए रेडी हो भी गया तो दरवाजे तक पहुंच के सोचता था यार मैं क्या करूंगा GYM जाके, मुझे नहीं जाना है, मेरे मेरे स्ट्रेस इतना है, I can't go workout. ठीक है, लेकिन फिर भी मन मार के समझा के चला जाता था और कई बार तो GYM जाके भी दिल करता था कि वहाँ पे वर्कआउट ना करूँ और वापस आ जाऊँ। लेकिन मेरा हमेशा का एक रूल रहा है कि जब GYM में पहुँच गए तो वर्कआउट करना ही करना है, नो मैटर what. ठीक है, कभी वहाँ से वापस नहीं आया। तो प्रॉब्लम ये होती है कि हम लोग आ, किसी स्ट्रेस के दौर से गुजर रहे हैं, forget about hitting your protein intake या micro nutrients, things like that, right. You just struggle to even workout. कि मैं, आपका दिमाग उस चीज़ पे होता है कि जो आपको लॉस हुआ है या जो स्ट्रेस का रीज़न है उस पे होता है, आप वर्कआउट भी नहीं कर पाते हो। ठीक है, तो एक 40 मिनट वहाँ पे बिताना भी मुश्किल हो जाता है। ऐसे दौर वालों के लिए सिर्फ एक चीज़ जो मैंने की है आ, कि वर्कआउट को मत छोड़ना कभी भी, करते रहना, चाहे हफ्ते में दो बार कर लो या तीन बार कर लो, वो कंसिस्टेंट रखो। डाइट आपसे नहीं भी हो पा रही है, प्रोटीन हिट इनटेक नहीं भी हो पा रहा है तो भी ठीक है, ठीक है। इस टाइम पे you can not focus on कि आप पीआर हिट करोगे, स्क्वाट मैक्सिमम करोगे, डेडलिफ्ट करोगे या बहुत मसल गेन करोगे या बहुत तगड़ा फैट लॉस कर दोगे, रिप्ड हो जाओगे। ये चीज़ों को ध्यान से हटा दो, सिर्फ एक कंसिस्टेंसी बरकरार रखो, ठीक है। अब ये जो मेरी शेप है, इससे बहुत ख़राब शेप हो सकती थी अगर मैंने GYM भी छोड़ दिया होता, बिकॉज एक तो मैंने डाइट बिल्कुल नहीं की, प्रोटीन इंटेक भी मेरी बहुत कम हो गई थी, बिकॉज मील्स कुक तो क्या करनी थी, मैं प्रोटीन शेक पी प्रोटीन शेक भी नहीं पीता था, कि इतना भी दिल नहीं करता था कि प्रोटीन शेक पी लूँ, राइट। लेकिन वर्कआउट करते रहे बीच बीच में तीन से चार दिन हफ्ते में, इसने स्टिल मसल्स को शेप में रखा। मैं समझता हूँ कि फिर भी ये ठीक फिजिक है फॉर अ पर्सन जिसने कोई डाइट नहीं फॉलो की, दो ढाई महीने बहुत कम प्रोटीन खाया, कुछ भी खाता रहा, ठीक है। अब ऐसे दौर में अगर आप शराब का सहारा लेते हो या जंक फूड का सहारा लेते हो, बिकॉज फूड प्रोवाइड्स कंफर्ट, ठीक है, तो आप एक्सेस में अल्कोहल लेके या जंक फूड लेके या कोई और ड्रग्स करके खुद का और नुकसान कर बैठते हो। अपनी फिजिक आपकी खुद की है, आप उसको ख़राब करोगे। और अगर आप एक एक्चुअल ट्रू GYM एंथुजियास्ट हैं, you will definitely want back want to get back to your previous physique. ऐसा नहीं होगा कि आप अपने आप को फैट करके छोड़ देंगे, नो, हमेशा आप अगेन ट्राई करेंगे मैं दोबारा अपनी बेस्ट पोजीशन पे आ जाऊं। अगर आप एक्चुअल एक ट्रू GYM लवर हैं जो पिछले तीन चार साल एक्चुअली जिन्होंने GYM कर लिया है, एक तो सीजनल लोग होते हैं उनके बारे में बात नहीं कर रहा हूं मैं। तो मेरी एक हैबिट रही है, जो मेरी ऑडियंस पुरानी है उनको पता है कि मैं बिंज ईट करता हूँ, कभी-कभी स्ट्रेस ईट करता हूँ, जंक फूड मंगा के खाता हूँ बहुत सारा और कुछ भी खा लेता हूँ बहुत भर भर के। इस साल मैंने अपने आप को यही प्रॉमिस किया था कि मैं इस साल ऐसे एपिसोड अपने साथ नहीं होने दूंगा बिंज ईटिंग के। अब फेब्रुअरी आ गया है, मेरे पूरे इस साल में सिर्फ एक से दो बार ऐसे एपिसोड हुए होंगे वर्सेस 2020 में जो मैंने बहुत बार ऐसा किया था, ठीक है। तो I am proud of that. तो आप भी आ, अगर किसी एडिक्शन से गुजर रहे हो, कोई चीज़ आपको लग रही है कि आप छोड़ नहीं पा रहे हो, प्लीज़ कमेंट बिलो। हमारी कम्युनिटी जो है, मैं जो हूँ या लोग जो हैं इस फेज से गुजरे हुए हैं, आपको नीचे हो सकता है कमेंट सेक्शन में हेल्प करें, मैं भी हेल्प करूँगा। No judgements here, feel free to comment. मेरे लिए इजी नहीं था, इसका अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हो कि पूरे जनवरी के मंथ में मैंने यूट्यूब पे सिर्फ एक वीडियो पोस्ट की है और दिसंबर के मंथ में सिर्फ तीन वीडियोस पोस्ट की थी। तीन वीडियोस हफ्ते में पोस्ट कर देते हैं टिपिकल यूट्यूबर्स फिटनेस वाले जो होते हैं। तो अगर आप मेरी ऑडियंस जो देख रही है उनको लगता है कि आपकी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स है, प्रॉब्लम्स मेरी लाइफ में भी बहुत हैं, और उसी के कारण ये सब डिले हुआ, बहुत सारी चीज़ों को लेके videos नहीं आ पाई। आ, लेकिन सिर्फ एक चीज़ आपसे बोलना चाहता हूँ कि कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, gym जो है, एक्सरसाइज जो है, उसको मत छोड़ना, वो जाते रहना। बाकी चाहे डाइट नहीं करनी ना करो, कुछ नहीं करना ना करो, एक टाइम आएगा आप अगेन उस फेज़ में वापस आ जाओगे। अपने आप को पूरी तरह डिप्रेस मत होने देना, ड्राउन मत होने देना, जो अभी प्रॉब्लम है पूरे उसके अंदर मत घुस जाना प्रॉब्लम के, ताकि आप उससे बाहर ही ना निकल पाओ, ठीक है। मैं gym में जाता था तो लोगों को देखता था, मैं मुझे मुझे दिख रहा था कि मैं वीक हो रहा हूँ, मैं, मैं अपनी शेप से ख़राब हो रहा हूँ, बहुत मसल मेरा मास गिर रहा है because of stress and all. But जब दूसरों को दिखता था, कोई और अच्छा फिजिक वाला दिखता था, तो वो मोटिवेशन दोबारा वापस आती थी कि I have to get back to it, मुझे अब जंक नहीं खाना है, ठीक है, या मुझे थोड़ा और इम्प्रूव करना है, स्ट्रेस तो चलता रहेगा। अगर मैं gym भी ना जा रहा होता तो ये सर्कल से छूट जाता पूरा, तो फिजिक और ख़राब होती, राइट। फैट गेन हुआ, मसल मास भी ड्रॉप हुआ, बट because मैं महीने में मान लो पंद्रह दिन तो gym गया ही था, तो उसने ये सब बचा के रखा, मेरी कैलोरीज को, जो फूड खा रहा था वो उसको फैट में कन्वर्ट नहीं होने दिया because मैं वर्कआउट कर रहा था, right. So that's about it guys. कोई भी लाइफ में स्ट्रेस हो, जितना मर्जी प्रॉब्लम में चल रहे हो, एक्सरसाइज मत छोड़ना। डाइट चाहे प्रोटीन इंटेक कम है, जो भी है, सप्लीमेंट्स नहीं ले रहे, डजेंट मैटर, बट ये एक कंसिस्टेंसी वर्कआउट वाली है वो बरकरार रखना। Hope this video helped, kind of emotional video. Thank you very much. This is Daman Singh signing off. Bye bye. जितना भी है बिना टिके का है।
ਜੱਗਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਉਂਦੀ ਮਿੱਠੀਏ ਜੜਾ ਚੋਂ ਆਉਂਦਾ ਤੇਰਾ ਪਿਆਰ ਨੀ।